Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी? देखिए, कल आपका Contemporary India and Education का एग्ज़ाम हुआ CCS यूनिवर्सिटी का, जो कि ये एग्ज़ाम रिव्यू मतलब एग्ज़ाम आपका कल वाला अपलोड कर दिया गया है। नहीं देखा है तो फिर भी एक बार यहाँ नज़र डाल सकते हैं। तो उसके लिए मैंने रखा है, क्यों रखा है कि हम MSU माँ शाकंभरी यूनिवर्सिटी उसका पेपर देखेंगे, क्योंकि उनके पेपर हो चुके हैं ना, कोर कोर्सेज CC1 2 3 4 हो चुके हैं, तो हम उनको देखेंगे कितनी सिमिलरिटी है, जिससे कि आप एक ना आइडिया लगा पाएंगे, ठीक है ना। तो मैंने ये देखा यहाँ पर, तो आपको यहाँ, आ, अन-, जो कुछ कुछ में डिफरेंस है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें सेम भी मिलेंगी, ठीक है। तो एक हेल्प हो पाएगी तैयारी करने में, तो कम से कम वो टॉपिक्स अच्छे से आपने कर लेने हैं। देखिए, जो टॉपिक्स हैं दोनों ही पेपर में, जो जैसे हमने सजेस्ट किया था इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, उसी में से ही हैं ओवरऑल लगभग, ठीक है। जैसे कि यहाँ मैकाले, उच्च शिक्षा, याद रखना मैं टॉपिक इसलिए बोल रही हूँ कि हम जब माँ शाकंभरी यूनिवर्सिटी का एग्जाम पेपर देखेंगे तो वहाँ आया या नहीं आया इनमें से, ठीक है। मध्यकालीन शिक्षा, ठीक है, उसके बाद प्राथमिक शिक्षा में अपव्यय व अवरोधन, माध्यमिक शिक्षा का व्यवसाय परक होना और विश्वविद्यालय की स्वायत्तता, ठीक। इसके बाद में आगे मिड डे मील, मतलब कि यहाँ सारे के सारे स्कीम्स को ले सकते हैं हम, ठीक है। त्रिभाषा सूत्र और ये कन्याओं के लिए पाठ्यचर्या, सर्व शिक्षा अभियान, कोठारी आयोग, शिक्षा का सार्जेंट रिपोर्ट, वैदिक काल और बौद्ध शिक्षा, ठीक है। वहीं वेरी शॉर्ट में वैदिक काल के लिए उपनयन संस्कार के बारे में पूछा गया था, ठीक है। केंद्रीय विभाग के बारे में पूछा गया, शिक्षा विभाग। उसके अलावा प्राथमिक शिक्षा से संबंधित स्थानीय निकाय को दिए जाने वाले सुझाव पूछे थे, माध्यमिक शिक्षा आयोग, शिक्षा का अधिकार संविधान, ठीक है, उपनयन संस्कार, एनसीईआरटी की फुल फॉर्म और वर्धा योजना, बौद्ध काल के शिक्षा केंद्रों के नाम, ठीक है। और ये है आपका माँ शाकंभरी यूनिवर्सिटी का पेपर। तो यहाँ हम देख लेते हैं जो कि आपसे पहले हुआ है, मतलब CCS यूनिवर्सिटी से पहले इनके एग्ज़ाम शुरू हो चुके थे, तो इसलिए अच्छा है कि आपको एक रिव्यू मिल जाएगा एग्ज़ाम पेपर का, है ना। अभी ये तो पहला वाला है, पहला वाला मैं इसलिए शो कर रही हूँ दिखाते हुए कि कितनी आपको सिमिलरिटी यहाँ मिल रही है, ठीक है, और कितने टॉपिक्स किस तरीके से ये कवर किए जा रहे हैं इसके अंदर, ठीक। तो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए थे लगभग उन्हीं में से कवर हुए हैं, आपने उसका देखा। अब इसका भी देख लेते हैं MSU का, और इसी के साथ में हम सेकंड पेपर भी देखेंगे, मतलब जो नेक्स्ट आपका होने वाला है philosophical and sociological perspectives of education, जिससे कि आपको थोड़ी सी हेल्प मिल सके उससे। देखिए यहाँ पर वुड का घोषणा पत्र इंपॉर्टेंट टॉपिक में बताया था, तो वहाँ मैकाले पूछ लिया, लेकिन यहाँ वुड का घोषणा पत्र पूछ लिया, ठीक है। नेक्स्ट मध्यकालीन शिक्षा सेम आया है टॉपिक, ठीक है। नेक्स्ट देखिए उच्च शिक्षा के विषय में पूछा गया है, हम्म, आगे आपका अनिवार्य निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा से संबंधित कौन-कौन सी समस्याएं हैं और सुझाव, ठीक है। चलो ये थोड़ा सा डिफरेंट है क्वेश्चन, छोड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ देखेंगे तो यूनिवर्सिटी ऑटोनॉमी, विश्वविद्यालय स्वायत्तता, इसमें भी पूछा गया है और CCS में भी पूछा गया था, अभी देखा हमने, ठीक है। इसी के साथ में अगर हम शॉर्ट को देखें तो सैडलर कमीशन आया, कमीशन सारे इंपॉर्टेंट बताए थे, संस्कार, पबज्जा, उपसंपदा बताया था, ठीक है।
आगे वर्धा शिक्षा प्रणाली ये पूछा गया है, सीसीएस में भी पूछा गया है। बहुउद्देशीय स्कूल, चलो ये डिफरेंट आ गया है ना, लेकिन बताया तो था। त्रिभाषा सूत्र दोनों जगह पूछा गया है, दोनों यूनिवर्सिटीज़ में, ठीक है। ये एक डिफरेंट हो गया, प्राच्य पाश्चात्य विवाद, ओरिएंटल ओसीडेंटल कंट्रोवर्सी। जनसंख्या शिक्षा जो इम्पोर्टेंट यूनिट के अंदर बताए थे उसी में से आया है, ठीक है। योजना आ गई, कस्तूरबा बालिका योजना, ठीक है। इसके बाद में वेरी शॉर्ट में अगर देखें, देखिए शिमला सम्मेलन ये एक, एक कमीशन में से निकला हुआ है, ओके। सर्व शिक्षा अभियान दोनों जगह पूछा गया, ten plus two plus three योजना के बारे में पूछा गया। देखिए डीम्ड विद्यालयों के नाम, चलो ये भी नहीं कर सकते हैं तो ब्लैक बोर्ड कर सकते हैं, operation black board. NCERT की फुल फॉर्म वहाँ भी पूछी गई थी और यहाँ भी एनसीईआरटी और यूजीसी की पूछी गई है मिलाकर, ठीक है। आगे आपका राधा कृष्णन आयोग और शिक्षा का अधिकार अधिनियम दोनों जगह पूछा गया है। आगे हम देखें तो बौद्ध काल के किन्हीं दो शिक्षण संस्थानों के नाम दोनों जगह पूछा गया और पाठ्यक्रम का विभेदीकरण, ये एक डिफरेंट हो गया। देखिए तो देखेंगे हम तीन चार क्वेश्चंस को छोड़कर लगभग लगभग दोनों में हमने क्या सिमिलरिटी सी देखी है क्वेश्चंस के अंदर, सेम सेम से मिलेंगे, है ना। तो इससे एक हेल्प मिल जाती है कि हाँ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर हम प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग आपको जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं उसको फोकस कर लीजिए, और अब हम माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी का नेक्स्ट वाला पेपर देखेंगे, उसको फोकस कर लीजिए, ठीक है। Philosophical sociological perspectives of education का आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देख लीजिए, चैनल पे हैं, पीडीएफ भी है, और साथ में आप ये वाला पेपर भी देख सकते हैं, तो बड़ी अच्छे से हेल्प हो जाएगी, ठीक है। एक अंदाज़ा हो जाएगा किस तरीके से पेपर यहाँ पूछा गया है इस बार 2022 में, ठीक है। तो ये भी माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी का एग्जाम पेपर जो कि हो चुका है, 80 नंबर का ये पेपर है आपका, तीन घंटे का, ठीक है। सेक्शन उसी तरीके से बटे हुए हैं जैसे कि आपके पहले पेपर में थे, पहला सेक्शन लॉन्ग, फिर शॉर्ट और फिर वेरी शॉर्ट। पहला सेक्शन आपका 48 मार्क्स का और बाकी दोनों जो आपके सेक्शन है वो कितना 16 16 मार्क्स के, ठीक है। देखेंगे यहाँ पर तो ये MSU का पेपर शुरू होता है, देखेंगे तो यहाँ पूछा गया है शिक्षा के वैयक्तिक और सामाजिक उद्देश्य, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है ये, ओके। आगे शिक्षा का अर्थ प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, ठीक है। आगे प्रकृतिवादी शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना, इसके उद्देश्य, शिक्षण विधियां, पाठ्यक्रम, शिक्षक अनुशासन के संबंध में इनके प्रवर्तकों के विचारों को बताइए। और आगे है यथार्थवाद, प्रकृतिवाद भी पूछ लिया, यथार्थवाद भी पूछ लिया, दोनों को आपको बताया गया था कि ये जो आपकी थ्योरीज हैं, प्रकृतिवाद है, यथार्थवाद है, ठीक है, आदर्शवाद है, तो ये आपने कर लेनी है, ठीक, पूछा गया है यहाँ पे। आगे शैक्षिक समाज शास्त्र के उद्देश्य और क्षेत्रों का वर्णन, इसका शिक्षा पर प्रभाव, और आगे पूछा गया मूल्यों से आप क्या समझते हैं, वर्तमान युग में मूल्य शिक्षा की क्या आवश्यकता है।
प्रीवियस ईयर है, ध्यान देंगे तो है ना, सीसीएस के प्रीवियस क्वेश्चंस में पूछा गया है, जिसके बेसिस पर आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए गए थे, उन सब में अभी तक लॉन्ग के सारे टॉपिक कवर हुए, ठीक है। आगे चलेंगे। शिक्षा के साधनों को कितने वर्गों में बांटा गया है? भारतीय दर्शन के अनुसार ज्ञान का अर्थ, दर्शन का शिक्षा पर प्रभाव, सांख्य दर्शन द्वारा दर्शन द्वारा प्रतिपादित शिक्षा के उद्देश्य, हम्म, सब उसी में से आ रहा है, ठीक है, कुछ अलग से नहीं है। अभी तक हमने नहीं देखा कोई डिफरेंट सा कोई क्वेश्चन आया हो जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में मेंशन नहीं किया गया है। आगे, शैक्षिक समाजशास्त्र और समाजीकरण की प्रक्रिया में शिक्षक के व्यक्तित्व की क्या भूमिका है, ठीक। आगे गिजू भाई रिपीट हुआ है, पहले भी आ चुका है गिजू भाई के बारे में। सुकरात, ठीक है, इंपॉर्टेंट है सुकरात तो, है ना, कुछ आपके इस फिलोसोफर्स हैं जो कि बड़े इंपॉर्टेंट हैं ना, ज़्यादा पूछे जाते हैं या ज़्यादा फेमस हैं उस तरीके से। आगे आपका जैसे वेरी शॉर्ट यहाँ पे देखेंगे, राष्ट्रीय एकता में बाधा उत्पन्न करने वाले प्रमुख तत्व बता सकते हैं। स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षा बिल्कुल बता सकते हैं। शिक्षा और विद्यालयीकरण में अंतर, ठीक है। आगे सामाजिक परिवर्तन के दो कारक, दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है, यह किसने कहा? आप जब दर्शन के बारे में पढ़ेंगे ये बड़ी ही फेमस लाइन है, दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है, और ये आपका कहा कॉलरिज ने, ठीक है। तो कुछ मुख्य परिभाषाएं वो ज़रूर आपने देख लेनी है। जैसे कि एक और है कि दर्शन सभी कलाओं का पिता है, philosophy is the father of all arts, ये सिसरो ने कहा। Okay, philosophy is the science and criticism of cognition, दर्शन बोध क्रिया का विज्ञान एवं उसकी आलोचना है, ये कांट ने कहा है। Philosophy is the science of knowledge, दर्शन ज्ञान का विज्ञान है, ये फिक्टे ने कहा, ठीक है। तो कुछ ऐसे फेमस सी आपकी छोटी छोटी सी डेफिनेशंस हैं जो कि मेन मेन दर्शन के बारे में पढ़ लेंगे, शिक्षा के बारे में पढ़ लेंगे तो अच्छा रहेगा। आगे आपको डेमोक्रेट डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ के बारे में पूछा, बता सकते थे। और इसमें अच्छा यहाँ तो चॉइस दे दी आपको, आपके सिक्स क्वेश्चन में चॉइस है, या तो ये कीजिए प्रजातांत्रिक मूल्य, या बताइए राजनीति शिक्षा को डैश नियंत्रण द्वारा नियंत्रित करती है, ठीक है, इन दोनों में से बताना था। आगे आपसे पूछा गया है school is dash agency of education, विद्यालय शिक्षा का डैश साधन है, क्या है, कौन सी एजेंसी है? सेकेंडरी, क्योंकि प्राइमरी कौन सी होती है, फैमिली होती है, ठीक है। आगे विद्यालय समाज का लघु रूप है, किसने कहा? तो देखिए यहाँ पे कुछ फेमस फेमस सी डेफिनेशंस या क्वेट्स हैं, तो ये आपने देख लेने हैं, ठीक है। आगे आदर्शवाद के अनुसार जीवन का लक्ष्य, देखिए ऊपर प्रकृतिवाद यथार्थवाद पूछ लिया, यहाँ आदर्शवाद पूछ लिया, ठीक है। आगे प्रकृतिवादी शिक्षण विधियों का आधार क्या है, फिर से एक प्रकृतिवादी पे आया है। आई होप इससे आपको थोड़ी हेल्प हो पाएगी। इसी के साथ में थैंक्स टू रजत शर्मा, जिन्होंने हमें ये एग्जाम पेपर MSU के प्रोवाइड कराने में हेल्प की। तो इसी के साथ में जैसे आपके अगर कोई एग्जाम पेपर होते हैं तो आप भी ऐसे शेयर कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, जिससे आगे और भी लोगों की हेल्प हो सके, ठीक है। बाकी अगर कोई भी क्वेरी होती है तो आप बता सकते हो। और आई होप ये एग्ज़ाम पेपर्स और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स आपने पहले से पता है, प्रोवाइड प्रोवाइडेड कराए हुए हैं, प्लेलिस्ट में देख सकते हैं अगर अभी तक नहीं देखे हैं तो। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thanks for watching.